Hello and welcome you all dear friends. दोस्तों, मैं मनीष चौधरी एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि जितना भी विरोध और आंदोलन या ट्विटर ट्रेंड हो रहा था, उसका रिजल्ट ये निकला है कि आरपीएससी भी अब थोड़ी सी जागती हुई नज़र आ रही है और आज बिना किसी परिसूचना के ऑफिशियल आंसर की चार सब्जेक्ट्स की है वो रिलीज़ हो चुकी है। हालांकि कुछ सब्जेक्ट्स की और जीके की आंसर की आना भी बाकी है, लेकिन वो भी कल तक आ जाएगी। तो आज हम इंग्लिश के आंसर की और उसकी कट ऑफ के बारे में डिस्कस करेंगे और कौन से पांच क्वेश्चन थे जो डिलीट हुए हैं उन पर भी हम आज चर्चा करेंगे। तो चलिए बिना किसी डिले के स्टार्ट करते हैं और एक रिक्वेस्ट आप सभी से, अपना ही चैनल है, प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन थे जो डिलीट हुए हैं। पांच क्वेश्चन जो हैं ओवरऑल इंग्लिश में डिलीट हुए हैं। एक क्वेश्चन ये है, he played on the ground, ये स्पोका का क्वेश्चन था, ये डिलीट किया गया है। He played on the ground, analysis the above sentence in terms of SPOCA. इस क्वेश्चन को he played on the ground, इस क्वेश्चन को आरपीएससी ने डिलीट कर दिया है। पहले से ही पांच क्वेश्चन डिलीट कर दिए गए हैं, तो इन पे कोई ऑब्जेक्शन अब नहीं लग सकता। बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन डिलीट हुआ है वो है she told us an interesting story yesterday. इसमें पैटर्न ऑफ अबव सेंटेंस पूछा था, इसमें भी राइट पैटर्न था वो फॉलो नहीं हो रहा था ऑप्शंस में, तो ये क्वेश्चन भी डिलीट कर दिया गया है। बात करते हैं आगे नेक्स्ट डिलीटेड क्वेश्चन की। एक ये क्वेश्चन था वू या what is personified in the first stanza, जो अपने एक पोएम आई थी और उसमें जो पर्सोनिफाइड किसे किया गया है, तो इसमें बहुत सारे बच्चों को डाउट था कि रेक है या होप होगा, तो इस क्वेश्चन को भी जो है वो डिलीट कर दिया गया है। बात करते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की जो डिलीट हुए हैं, तो फिर बैक टू बैक फिर टू क्वेश्चंस हैं। एक है the most important trait of the Renaissance period was, Renaissance period का मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रेट क्या था, तो इस क्वेश्चन को भी जो है वो डिलीट कर दिया गया है आरपीएससी द्वारा। और फाइनल जो पांचवा क्वेश्चन डिलीट हुआ है वो है match the following authors vis a vis the movement they represent. इसके ऑप्शन कहीं भी फॉलो नहीं हो रहे थे, ये तो पहले से ही हंड्रेड परसेंट कन्फर्म था, तो ये भी डिलीट हो गया है। और फाइनल आंसर की में भी एक दो क्वेश्चन और डिलीट हो सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं अपन यहाँ पर आज कट ऑफ की कि क्या निकल के आ रहा है, जो बच्चों से कांटेक्ट हुआ है, जिनके अभी जो मैसेजेस या कॉल्स आए हैं। आप सभी को पता है लेवल था इस बार डिफिकल्ट था, पोस्ट भी इस बार 2018 की तुलना में डबल थी, डबल से भी ज़्यादा थी और 30 बच्चों के समथिंग यहाँ पर कंपटीशन है। एवरेज स्कोर बिलो 300 आ रहा है। तो यहाँ पर आज हम कट ऑफ की चर्चा करेंगे। तो कट ऑफ यहाँ पर ये आ रही है कि जनरल कैटेगरी में 310 प्लस जो भी स्टूडेंट है वो ऑलमोस्ट सेफ है। सेकंड ग्रेड इंग्लिश में 310 प्लस जो भी स्टूडेंट है वो ऑलमोस्ट सेफ है। ओबीसी की बात करें तो 305 प्लस, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 302 प्लस और एमबीसी में 300 प्लस स्टूडेंट, एससी में 290 प्लस एंड एसटी में 280 प्लस जो भी स्टूडेंट है वो सेकंड ग्रेड इंग्लिश के पेपर में 100% सेफ मान सकता है। बिकॉज बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे थे जो रिट वाले थे जिन्होंने एग्जाम प्रिपरेशन रिट की की थी, हालांकि लिटरेचर उन्होंने नहीं पढ़ी जरा से अभी और उन्होंने भी एग्जाम दिया है। दूसरी बात ये, पोस्ट पीछे की तुलना में डबल से भी ज़्यादा है। 2018 की तुलना में पेपर का लेवल भी डबल हार्ड था यानी डिफिकल्ट था, इसलिए 310 से ज़्यादा कट ऑफ हरगिज़ नहीं जा सकती है। तो आई होप ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो प्लीज़ अपना ही चैनल सब्सक्राइब जरूर करें and thanks for watching. Have a good day.